गुट मॉर्निंग मानिय अत्यश महोदाए सेमुत राश्ट महासभा के 34 सत्र को 130 करोड भारतियों की तरफ से संभोधित करना मेरे लिए गवरव का उसर है यह उसर इसलिए भी विशेश है क्योंकि इस वर्ष पूरा विश्व महत्मा गांधी की 150 वी जैनती मना रहा है सत्य वारहिंसा का उनका संदेश विश्व की शांती, प्रगती और विकास के लिए आज भी प्रासंगीक है अध्यक्ष महोदय इस वर्ष दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव हुआ दुनिया के सबसे बड़े लोक्तत्र में दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों ने वोट देकर मुझे और मेरी सरकार को पहले से ज़्यादा मजबूत जनादेश दिया और इस जनादेश की वज़े से ही आज फिर मैं यहाँ आप सब के बीच हूँ लेकिन इस जनादेश से निकला संदेश इससे भी ज़्यादा बड़ा है ज़्यादा व्यापक है और ज़्यादा प्रेरख है अध्यक्ष महोद है जब एक विकासिल देश दुनिया का सबसे बड़ा स्वच्छता भ्यान सफलता पूरवक संपन्न करता है सिर्फ पांच साल में ग्यारा करोड से ज़्यादा साउचालाय बनाकर अपने देशवाचियों को देता है तो उसके साथ बनी व्यवस्ताएं पूरी दुनिया को एक प्रेरख संदेश देती है जब एक विकांच सिल देश दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एश्वान स्कीम सफलता पूरवक चलाता है पचांस करोड लोगों को हर साल पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविधा देता है तो उसके साथ बनी सम्वेदंसिल व्यवस्ताएं पूरी दुनिया को एक नया मार्ग दिखाती है जब एक विकासिल देश दुनिया का सबसे बड़ा फैनांसिल इंक्लूजन कारेकम सपलता पूरवक चलाता है सर्फ पांच साल में 37 करोड से जादा गरीबों के बैंक खाते खोलता है तो उसके साथ बनी विवस्ताएं पूरी दुनिया के गरीबों में एक विश्वास पैदा करती है जब एक विकासिल देश अपने नागरिकों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा डिजीटल आइडेंटिपिकेशन प्रोग्रेम चलाता है उनको बायोमेट्रिक पहचान देता है उनका हक पक्का करता है प्रश्टाचार को रोक कर करीब बीस बिलियन डॉलर से ज़्यादा बचाता है तो उसके साथ बनी आधुनिक ववस्ताएं पूरी दुनिया के लिए एक नई उम्मीद बन करके आती है अध्यक्ष महोदय मैंने यहां आते वक्त सयुक्त राज की इमारत की दिवार पर पड़ा नो मौर सिंगल यूज प्लास्टिक मुझे इस सभा को बताते हुए खुशी हो रही है कि आज जब मैं आपको संबोधित कर रहा हैं तब इस वक्त आज भी हम पूरे भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए एक बड़ा अभ्यान चला रहे हैं आने वाले पांच वर्सों में हम जल सवरक्षन को बढ़ावा देने के साथ ही पंद्रा करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोडने वाले हैं आने वाले पांच वर्सों में हम अपने दूर दराज के गावों में सबा लाग किलोमेटर से जादा नई सडके बनाने जा रहे हैं वर्स ट्वेंटी ट्वेंटी टू जब भारत अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्स का पर्व मनाएगा तब तक हम गरीबों के लिए दो करोड और घरों का निर्मान करने वाले हैं विश्वने बले ही टीबी से मुक्ती के लिए वर्स ट्वेंटी थर्टी तक का समय रखा हो लेकिन हम दो हजार पचीस तक भारत को टीबी मुक्त करने के लिए काम कर रहे हैं सवाल यह है कि आखिर यह सब हम कैसे कर पा रहे हैं आखिर नए भारत में बढ़लाव तेजी से कैसे आ रहा है अध्यक्स महोदय भारत हजारों वर्स पुरानी एक महान संस्कृती है जिसकी अपनी जीवन परंपराएं हैं जो वैश्विक सपनों को अपने में समेते हुए हैं हमारे संस्कार हमारी संस्कृती जीव में शीव देखती हैं इसलिए हमारा प्रान तत्व है कि जन भागीदारी से जन कल्यान और ये जन कल्यान भी सिरफ भारत के लिए नहीं जग कल्यान के लिए हो जन कल्यान से जग कल्यान और तभी तो हमारी प्रेरणा है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और ये सिर्फ भारत की सिमाओं में सिमित नहीं है हमारा परिश्रम न तो दयाभाव है और नहीं दिखावा ये सिर्फ और सिर्फ कर्तव्य भाव से प्रेरीत है हमारे प्रेयास एक सो तीस करोड भारतियों को केंदर में रखकर हो रहे हैं लेकिन ये प्रेयास जिन सपनों के लिए हो रहे हैं वो सारे विश्व के हैं हर देश के हैं हर समाज के हैं प्रेयास हमारे हैं परणाम सभी के लिए हैं सारे संसार के लिए हैं मेरा ये विश्वास दिनों दिन तब और भी द्रड हो जाता है जब मैं उन देशों के बारे में सोचता हूँ जो विकास की यात्रा में भारत की तरह ही अपने अपने स्तर पर प्रेयास कर रहे हैं जब मैं उन देशों के सुख दुख सुनता हूँ उनके सपनों से परिचित होता हूँ तब मेरा ये संकल्प और भी पक्का हो जाता है कि मैं अपने देश का विकास और भी तेज गती से करूँ जिससे भारत के अनुभव उन देशों को भी काम आ सके अध्यक्ष महोदय आज से तीन हजार वर्ष पुर्व भारत के महान कभी कणियन पुंगुन ड्रनार उन्होंने विश्वकी प्राचिन्तम भाषा तमील में कहा था यादम उरे यावरुम केडिर यानि हम सभी स्थानों के लिए अपने पन का भाव रखते हैं और सभी लोग हमारे अपने हैं और ये तीन हजार साल पहले की बात कर रहा हूं देश की सिमाओं से परे अपनत्व की यही भावना भारत भूमी की विशेस्ता है भारत ने बीते पांच वर्षों में सदियों से चली आ रही विश्व बंधुत्वा और विश्व कल्यान की उसमहान परंपरा को मजबूत करने का काम किया है जो सयुक्तर रास की स्थापना का भी दे रही है भारत जिन विश्वों को उठा रहा है जिन नए वैश्विक मंचों के निर्मान के लिए भारत आगे आया है उसका आधार वैश्विक चनवतियां है वैश्विक विश्व है और गंबीर समस्याओं के समाधान का सामूहिक प्रयास है अध्यक्ष महोदय अगर इतिहास और प्यार केपिटा एमिशन के नजरे से देखें तो ग्लोबल वार्मिंग में भारत ता योगदान बहुत ही कम रहा है लेकिन इसके समाधान के लिए कदम उठाने वालों में भारत एक अगरणी देश है एक और तो हम भारत में 450 गिगावोट रिन्यूबल एनर्जी के लक्ष पर काम कर रहे हैं वहीं दूसरी और हमने इंटरनेशनल सोलार अलाइंस थाबिच करने की पहल भी की है ग्लोबल वार्मिंग का एक प्रभाव ये भी है कि नेचरल डिजास्टर की संख्या और उनकी तिवरता तो बढ़ती ही जा रही है उनका दाइरा और उनके नए नए स्वरूब भी सामने आ रहे है इस स्थिती को देखते हुए ही भारत में कोईलेशन फॉर डिजास्टर रेजिलियंट इंफास्ट्रक्टर सी डी आर आई बनाने की पहल की है दुनिया के देशों को इससे जोड़ने के लिए मैं निमंत्रन देता हुए इससे ऐसे इंफास्ट्रक्टर बनाने में मदद मिलेगी जिन पर प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव कम से कम होगा अध्यक्ष महोदय यूएन पिस्किपिंग मिशन्स में सबसे बड़ा बलिदागर किसी देश ने दिया है वो देश भारत है हम उस देश के वाची है जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं शान्ती का संदेश दिया है और इसलिए हमारी आवाज में आतं के खिलाब दुनिया को सतर करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं बलकि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है आतं के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती है जिनके आधार पर यूएन का जन्म हुआ है और इसलिए मानवता की खातिर आतं के खिलाप पूरे विश्वका एक मत होना एक जुट होना मैं अनिवारिय समझता हूँ अध्यक्ष महोदय आज विश्वकास्वरू बदल रहा है 21 सदी की आधुनिक टेकनलोजी, समाज जीवन, नीजी जीवन, अर्थे ववस्ता, सुरक्षा, कनेक्टिविटी और अंतराष्ट्य सबंधों में सामोहिग परिवर्तन ला रही है इन परिस्थित्यों में एक बिखरी वही दुनिया किसी के हित में नहीं है ना ही हम सभी के पास अपनी अपनी सीमाओं के भीतर सिमट जाने का विकल्प है इस नए दौर में हमें मल्टि लेटरलिजम और सयुक्त राष्ट को नई शक्ती नई दिशा देनी ही होगी अध्यक्ष महोद है सबा सो साल पहले बारत के महान अध्यात्मिक गुरू स्वामी विवेकानन जी ने अमेरिका में शिकागों में वर्ल पार्लेमेंट और रिलीजन के दवरान विश्व को एक संदेश दिया था यह संदेश था हार्मनी एंड पीस एंड नौट डिसेंशन विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का आज भी अंतर राष्टिय समुदाय के लिए यही संदेश है हार्मनी एंड पीस बहुत बहुत धनवार अग्रादेश को अल स्मयर प्रिमेर मिनिस्ट्र अल रपूलिक अल इंड पीस एंड यूएंड मां संबोधन करूचे भारत विश्वन युद्ध नहीं बुद्ध आपयाचे विजिवार युएन मां प्रधान मंत्रिया संबोधन करूचे चुम्मो तेरवा सत्तर मां पीम मोधिया संबोधन करूचे जमां आतंगवादना मानवतानों सवती मोटर पड़कार करूचे अमारी संस्कूरूत ये विश्व बंदुत्व विश्व कल्याणनी परंपराने मजबूत करीचे अमारी प्रेणा सवनो साथ, सवनो विकास, सवनो विश्वासनी व्यक्त करीचे भारत विश्वने युद्ध नहीं बूद्धा प्या चे आतंगवाद मुद्धे विश्वाई एक ठूँ पड़ुशे आ वाद प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी कहे चे आतंगवाद मानेवत आरों सव ती मोटो पड़कार वुआनी वाद पन प्रधान मंतरी करी चे अमारी संस्कूर्थिये विश्व बंदुत्वा अमारी प्रेणा सवनो साथ सवनो विकास अने सवनो विश्वास भारत सिंगल यूस प्लास्टिक ती मुक्रवा अभ्यान चलावियुचें 15 करोल मकानोंने पानी सप्लाई ती जोडीशू आवाद पन तेमने कहिए चे 2020 मा भारत आजादीना पंचो तेरवा वरस्थिपण वव्यात थी ववेव जवनी करिशें 2020 मा में 20 करोल गर बनाविशू आवाद प्रदान मंत्री कहिए चे 2025 भारत ने टी बी मुक्त करीशू भारत ने सिंगल यूस प्लास्टिक ती मुक्त करवानू अभ्यान पन चलाविशू चे 15 करोल मकानोंने पानी 30 सप्लाई ती जोडीशू आवाद प्रदान मंत्री प्रदान मोदी यूएन मा घरीशे झाल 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 झाल